पुणे से अर्विन गुपता टॉईज की तरफ से अभिनंदन आज कल की भीशन गर्मी में बोटलों को भी ब्यास लगने लगी है देखिए ऐसे ये एक बहुत गरम बोटल है और देखिए ये कैसे पानी पीती है और बोटल में पानी चड़ने लगता है और जब हम बोटल के उपर ठंडा पानी डालते हैं तो पानी जादा तेजी से उपर चड़ने लगता है आप पानी को काफी जल्दी चड़ता हुआ देख सकते हैं यहाँ पर ये जल्दी जल्दी दिखाया जा रहा है पर असल में पानी चड़ने में तकरीबन एक मिनट तक लग जाता है इस प्रयोग को करने के लिए हमें क्या-क्या चाहिए एक कांच की बोतल, रंगीन पानी और एक प्लेट सबसे पहले बहुत गरम पानी को बोतल में डालिए आपको साफधान रहना है क्योंकि पानी खौलता हुआ गरम होना चाहिए बोतल को खंगाल के पानी बाहर फैंक दीजिए ऐसा करके हमने बोतल के अंदर की हवा का तापमान गरम पानी के बराबर कर दिया है जल्दी से इसे एक पानी से भरी थश्तरी में पलट कर रख दीजिए और आप देखेंगे कि पानी उपर चढ़ने लगा है थोड़े जादा समय तक छोड़ने पर पानी लगबग एक चौथाई बोतल की लंबाई तर चढ़ जाता है बाद में हम आप से इसके उपर चढ़ने की सही उचाई भी पूछेंगे तो यहां क्या हो रहा है? यहां तो कुछ जल भी नहीं रहा है? तो ऑक्सीजन भी खतम नहीं हो रही है जब हम बोतल में गरम पानी डालते हैं तो उसके अंदर मौजूद हवा का तापमान बढ़ जाता है जब हम इस बोतल को प्लेट में उल्टा रखते हैं तो गरम हवा अंदर ट्रैप हो जाती है जब हवा ठंडी होती है तो उसका वॉल्यूम कम हो जाता है और इसकी जगे लेने के लिए पानी उपर चड़ जाता है। आप यहां बच्चों को ये गतिविती करके रुट्फ उठाते देख सकते। इससे हमें यह पता चलता है कि गैस की एक स्थाई मातरा का वॉल्यूम पर तापमान डारेक्ली प्रपोर्शनल होता है। अब जब हमारी बोतल की प्यास बुझ गई है तो अब वक्त है कुछ प्रश्णों के जवाब देने का। पानी के चड़ने की अधिक्तम उचाई क्या होगी? आप बोतल को एक सीधा सिलिंडर मान सकते हैं, तो लंबाई के कितने प्रतिशत तक पानी उपर चड़ेगा? और यदि हम प्लेट में ठंडे पानी की जगे, ठंडा तेल इस्तिमाल करेंगे, तो क्या इससे कोई अंतर प करम करें, तो पानी कम चड़ेगा या स्यदा? तो सोचिए और आप जवाब भेज सकते हैं support at the rate arvinbukta toys.com पर या facebook या youtube पर भी अपना मत दे सकते हैं. मत पर अपना मत पर जव याँ और या था झाल